नमस्कार दोस्तों, NTV motivation YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। प्रस्तुत है chanakya niti के आधुनिक रूपांतरण की एक और वीडियो। chanakya niti को पूरी तरह और अच्छे से समझने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। दोस्तों, कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे, इसलिए लाइक ज़रूर करें। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, हिंदू पुराणों और ग्रंथों में हमारे जीवन से जुड़े कई सारे रहस्य और सत्य उजागर किए जाते हैं। हमें अपने जीवन में कैसे व्यवहार करना चाहिए, कैसे आचार विचार का प्रदान करना चाहिए, हमारे रीति रिवाज, धर्म और इसके अलावा हमारे ईश्वर से जुड़े कई सारे नियम भी एक संतुलित जीवन व्यतीत करने के लिए लागू किए गए हैं। दोस्तों, जिस प्रकार हमारी दिनचर्या में दिन का भोजन और रात का भोजन विपरीत होता है, ठीक उसी तरह हमारी दिनचर्या के काम भी कुछ इसी तरह विभाजन किए गए हैं। हमारे शास्त्रों में कुछ ऐसे कार्यों के बारे में बताया गया है जो रात को करना वर्जित माना जाता है। ऐसा माना जाता है इन कामों को करने से आपके जीवन पर बुरा अथवा भयानक परिणाम पड़ सकता है। दोस्तों, हम जानते हैं आज की जीवन शैली को देखा जाए तो लोग ज़्यादातर खासकर बड़े शहरों में नाइट लाइफ को ज़्यादा एंजॉय करना पसंद करते हैं। उन्हें रात को बाहर घूमना, दोस्तों से मिलना, इन चीज़ों का काफ़ी ज़्यादा शौक रहता है। इसीलिए हम सभी के लिए ऐसी बातों का ज्ञान होना आवश्यक है जो हमारे जीवन पर बुरा प्रभाव डाल सकती हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे शास्त्रों के अनुसार ऐसे कौन से काम हैं जो हमें रात के समय नहीं करने चाहिए और वो कौन सा अंग है जो महिलाओं को रात के समय खुला छोड़कर नहीं सोना चाहिए। नंबर एक, दोस्तों, रात के समय चौराहों के रास्ते नहीं जाना चाहिए। ये बात तो हम सभी जानते हैं कि चौराहे पर ही काले कर्मकांड, बुरी नज़र उतार कर फेंकना और टोटके जैसी चीज़ें सदियों से की जाती हैं। इसलिए रात के समय आपको चौराहे वाले रास्ते से या जहां चार दिशाएं एक साथ मिलती हों ऐसी जगह पर नहीं जाना चाहिए। चाहे दूसरा रास्ता लंबा ही क्यों ना हो, किंतु चौराहा लांघ कर ना जाएं तो ही बेहतर है। रात के वक्त अंधेरे में हो सकता है आप अनजाने में किसी ऐसी चीज़ को छू लें या आपका उस पर पैर चला जाए, इसलिए दोस्तों बेहतर है आप ऐसे रास्ते से बिल्कुल ना जाएं। नंबर दो, दोस्तों, शमशान के पास ना जाएं। रात के वक्त नकारात्मक शक्तियां ज़्यादा सक्रिय होती हैं।
वो अपना मकसद पूरा करने के लिए किसी को भी वश में कर सकती हैं। कई बार देखा गया है कई सारे लोग बहादुरी दिखाने के लिए शमशान में चले जाते हैं, किंतु आप ऐसी गलती बिल्कुल भी ना करें। शास्त्रों में रात के 12 बजे के बाद शमशान में जाना बिल्कुल वर्जित बताया गया है। इससे आपकी मानसिक स्थिति पर प्रभाव पड़ सकता है। नंबर तीन, दोस्तों रात के समय महिलाएं अपने बालों को खुला रखकर ना सोएं। रात को सोते वक्त महिलाओं को हमेशा बाल बांधकर सोना चाहिए। ऐसा माना जाता है रात को बालों को खोलकर सोने से नकारात्मक शक्ति आपकी तरफ जल्दी आकर्षित होती है। हो सके तो बालों को संध्या काल में ही बांध कर रखें। दोस्तों, महान आचार्य Chanakya ने अपनी नीति में चालबाज औरतों के लक्षण बताए हैं। ऐसी महिलाओं से किसी भी पुरुष को सदैव सावधान ही रहना चाहिए, नहीं तो उसका अनर्थ होना तय होता है। क्योंकि ऐसे पुरुष जब किसी ऐसी स्त्री के मोहजाल में फंस जाते हैं तो उन्हें मृत्यु के अलावा कोई अन्य चीज मुक्ति नहीं दे सकती, क्योंकि ऐसी दुष्ट स्त्रियों की माया ही ऐसी होती है कि वो बुद्धिमान से बुद्धिमान पुरुष की मति को भ्रष्ट कर देती हैं। दोस्तों, इनके सामने बड़े-बड़े तपस्वी अपना तपोबल खो देते हैं, तो साधारण मनुष्य का कोई ठिकाना ही नहीं है। इसलिए अगर आप भी किसी ऐसी स्त्री के मोह में पड़ रहे हैं तो सावधान हो जाइए, अपने कदम पीछे खींच लीजिए, क्योंकि आप ऐसे मार्ग पर चलने जा रहे हैं जहां से लौटना असंभव है। ऐसा मार्ग आपको अनर्थ की ओर ले जाता है। दोस्तों, स्त्री भले ही रूप से सुंदर हो, बातें उसकी मधुर हों, लेकिन उसके मन के अंदर छिपा कपट जानना बड़ा ही मुश्किल है। बड़े-बड़े विद्वान भी स्त्रियों के मन का कपट नहीं जान पाते। इसी कारण पुरुष ऐसी स्त्रियों के हाथ की कठपुतली बनकर रह जाते हैं और खुद का ही विनाश कर लेते हैं। दोस्तों, जो साधारण मानव अपने मन, बुद्धि तथा इंद्रियों को वश में नहीं कर पाते, वो तो ऐसी स्त्रियों के निकट भी ना जाएं अथवा ऐसी स्त्री का नाम भी ना लें, क्योंकि ये उन्हें विनाश की ओर ही ले जाएगा। ऐसी स्त्री का सहवास उन्हीं पुरुषों को करना चाहिए जो अपनी इंद्रियों को और अपने मन को वश में कर पाता हो, जो भावनाओं की कदर ना करता हो अथवा जिसका मन कठोर हो और किसी के द्वारा ठुकराए जाने पर उसे कोई फर्क ना पड़ता हो, वही पुरुष ऐसी स्त्रियों का सहवास कर सकता है। परंतु जिस व्यक्ति का हृदय कमजोर हो, जो दुख और अपमान सहने की शक्ति ना रखता हो, उसे कभी भी किसी दुष्ट स्त्री के समीप नहीं जाना चाहिए। इसलिए अगर आपका हृदय भी कोमल है तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और जानें कि आपको किस प्रकार की स्त्रियों से दूर रहना है। दोस्तों, वैसे देखा जाए तो बार-बार यातनाएं मिलने के पश्चात व्यक्ति का हृदय कठोर बन जाता है। ऐसी दुष्ट स्त्रियों का अनुभव आने पर व्यक्ति को दोबारा कभी उनके पीछे नहीं जाना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताते हैं कौन सी हैं वो महिलाएं जो बुद्धिमान से बुद्धिमान, शूरवीर तथा महान ज्ञानी पुरुषों को भी आग की तरह जलाकर राख कर देती हैं। नंबर एक, मद पैदा करने वाली। दोस्तों, मद पैदा करने वाली औरतों से किसी भी बुद्धिमान पुरुष को सावधान रहना चाहिए। ऐसी औरतें जब अपना काम निकलवाना होता है तो मद पैदा करती हैं और मीठी मीठी बातें करती हैं, अपने रूप से मोहित करने का प्रयास करती हैं। अगर स्त्री के ऐसे हाव भाव को देखकर कोई पुरुष ऐसा समझने की भूल करता है कि वो स्त्री उससे प्रेम करती है और उस पर मोहित है, तो उस पुरुष से बड़ा मूर्ख इस संसार में कोई नहीं, क्योंकि ऐसी स्त्री उस पुरुष का उपयोग करके उसे नष्ट कर देती है। इसलिए बुद्धिमान पुरुष को मद पैदा करने वाली स्त्री से सावधान रहना चाहिए, क्योंकि जो ऐसी स्त्रियों के मोह में फंसता है वो मृत्यु को ही गले लगाता है। नंबर दो, छल करने वाली। दोस्तों, छल करना स्त्रियों का सबसे बड़ा दुर्गुण है। स्वार्थी स्त्री मूर्ख पुरुष के साथ छल करती है, पुरुषों के साथ नहीं, वो अन्य स्त्रियों के साथ भी छल करती है। दूसरों के घरों में झगड़े लगाना, दूसरों के घर तोड़ना इनकी दिनचर्या होती है। ऐसी औरतों को दूसरों को कष्ट में देखकर आनंद आता है। ये औरतें विवाद करती हैं, धमकी देती हैं, दूसरों के रहस्य जानने के पश्चात उन्हें भयादोहन करती हैं। दूसरों का अहित करने के लिए जो भी अनिष्ट कार्य हो वो बिना सोचे ही कर देती हैं। नंबर तीन, निर्दयी। दोस्तों, एक बुद्धिमान मनुष्य को किसी निर्दयी स्त्री से प्रेम करने की भूल कभी नहीं करनी चाहिए। निर्दयी अथवा कठोर हृदय वाली स्त्री के लिए कोई अपना नहीं होता, उसका स्वार्थ ही उसके लिए सब कुछ होता है। एक निर्दयी स्त्री अपनी वासनाओं और आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए किसी का भी गला घोंट सकती है अथवा विष खिलाकर किसी को भी मार सकती है। अगर कोई व्यक्ति किसी ऐसी महिला से प्रेम करने लगता है जिसे उसकी बिल्कुल भी परवाह नहीं है, जो उसके विषय में पल भर भी नहीं सोचती, तो वो पुरुष अत्यंत मूर्ख है, उसका विनाश होना तय है। नंबर चार, ढोंग रचने वाली। दोस्तों, जो स्त्रियां बात बात पर ढोंग रचती हैं अथवा स्वांग रचती हैं, उनसे पुरुषों को तुरंत ही दूर चले जाना चाहिए, क्योंकि ऐसी औरतें अपने फायदे के लिए ढोंग रचती हैं और इनके मोह में फंसे व्यक्ति से कोई भी अनिष्ट कार्य करवा सकती हैं। इसलिए ऐसी स्त्रियों से बचकर रहें, इसी में आपकी भलाई है। नंबर पाँच, घमंडी। दोस्तों, जिस स्त्री को अपने रूप और यौवन पर घमंड होता है, ऐसी स्त्री से प्रेम कतई नहीं करना चाहिए, क्योंकि घमंडी स्त्री दूसरों को तिनके के समान समझती है। वो जब उसका मन चाहे किसी के साथ होती है और जब मन चाहे वो किसी का भी त्याग कर देती है।
ऐसी स्त्री के साथ रहने वाले पुरुष उनके दास बनकर रहते हैं और जीवन भर दुख झेलते रहते हैं। बहरहाल दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो से आपने क्या सीखा नीचे comment में ज़रूर बताएं। दोस्तों मिलते हैं एक इसी प्रकार के अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्टे मोटिवेट, स्टे फियरलेस।